तेज धूप बढ़ते ही गर्मी की तीव्रता और अधिक महसूस होने लगी है। जैसे जैसे तापमान औसत से ऊपर बढ़ रहा है, वैसे ही स्वास्थ्य के मंत्र को ध्यान में रखते हुए ताकि शरीर में पानी का स्तर कम ना हो, प्याऊ यानी पान पोई राहगीरों की प्यास बुझाने के लिए एक आवश्यक सेवा है।
पानपोई का प्राचीन काल से ही विशेष महत्व है। दुकान में बोतल बंद पानी मिलने के बावजूद उदक के पानी से ही प्यास बुझाई जाती है। गर्मी की बढ़ती तपिश को देखते हुए पानी की महत्वता और राहगीरों की जरूरत को ध्यान में रखते हुए लोक सेवा प्रतिष्ठान मंच एवं खापरखेड़ा पत्रकार संघ की संयुक्त विद्यमान से द्रौपदी बाई डोरे की स्मृति दिवस के अवसर पर खापरखेड़ा के अन्ना मोड़ में पेय सार्वजनिक प्याऊ का शुभारंभ किया गया। इस अवसर पर खापरखेड़ा चिचोली ग्राम पंचायत की सरपंच मीनाक्षी तागड़े व पोटा ग्राम पंचायत के सरपंच पवन धुर्वे के हाथों सार्वजनिक प्याऊ का उद्घाटन किया गया। मुख्य अतिथि के रूप में सावनेर उपसभापति राहुल तिवारी, अखिल भारतीय ग्रामीण जिला पत्रकार संघ के सचिव दिलीप गजभिये, संपादक भीमराव लोनारे, खापरखेड़ा के प्रसिद्ध व्यापारी सुरेश बसुले एवं अन्य मान्यवरों की प्रमुखता से उपस्थिति रही। आयोजकों ने कहा कि वन स्टेप टू ह्यूमैनिटी के शीर्षक के तहत एक बहुत ही सराहनीय सामाजिक प्रतिबद्धता रखते हुए ये गतिविधि पूरी गर्मियों में की जाती है। मान्यवर लोगों ने लोक सेवा प्रतिष्ठान व खापरखेड़ा पत्रकार संघ की संयुक्त पहल की सराहना करते हुए कहा कि मानव सेवा ही सच्चे अर्थों में ईश्वर की सेवा है। अखिल भारतीय ग्रामीण पत्रकार संघ के जिला सचिव दिलीप गजभिये ने भी इस तरह के परोपकारी और परोपकारी रवैये को विकसित करने की अपील की। खापरखेड़ा पत्रकार की अवधारणा को समझाया। कार्यक्रम के दौरान क्षेत्र में उपस्थित लोगों को भव्य महाप्रसाद का वितरण भी किया गया। कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए शैलेश ढोड़े मित्र परिवार ने अथक प्रयास किया। INBCN news के लिए खापरखेड़ा से दिलीप गजभिये की रिपोर्ट।